कमिश्टर दू कॉर्प्रेटर श्री अक्रम बारेकुंदरी साहब द्याम गोड़र जी और सब नौजवान बिलगाम खुबसुरुत बनाने का सिर्फ देखने के लिए नहीं बना रहे हैं हर चीज जो बन रही है वो वो इसलिए है कि यहां के लोगों को बाहर के लोगों के आने से फायदा हो जैसे आपने देखा कि जैसे फुटपाद बना और लोका आना जाना इदा शुरूआ रोड़ बने के साथ में तो नारेल का वेपार बढ़ गया है आईस्क्रीम का बढ़ गया है ऐसे हर चीज़ को एफेक्ट होता है शहर में कि जब और सबसे बढ़ करके खूबसुरूद लाइट से बढ़ करके हमारा बिहेवियर अगर हमारा बढ़ता हो अगर खूबसुरूद होता है हमारी जबान अगर बीटी होती है सामने वाले के साथ में तो आकर्शिक हो करके वो अपने आप से आपके दुकान में हो आपके होटल में हो आपके गाड़ी में हो जा भी हो वो आकरके जब वेपार और चलंज शुरू होती है तो फिर उससे तरक्य बाजु वाले की तरक्य आप जिसको नौकरी देते हैं उसके घर की तरह की यह बहुत बड़ा एक इफेक्ट होता है हर चीज पर हर जो चीज कर रहें चाहे खेलने का मैदान बना रहें तो इसलिए बना रहें कि बच्चे थोड़ी गलत आदतों से हटके अपना वक्त अच्छे जागे पर गुजारें खेल कूद में गुजारें ये बहुत अलग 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 चीजे हैं ये समझ करके सोच करके इसको आप अपनी नदर डालिए तब जाके आपको लगेगा कि भी तब जाके आपको पता चलेगा कि हम करने से हमारे वज़े से हमारे बिहेवियर के वज़े से सौ दोगों की फैम मार दिया, जवाब में दो पथर मारा, उसने जवाब में तीन पथर मारा, ये एक गलत और गंदे लोगों की चाल है, जो ये सरकार को बदनाम करना चाहती है, जो जिल्ला मंतरी को बदनाम करना चाहती है, जो हमें बदनाम करती जाती है, एक कौम को बदनाम करना चाहती है, य झाल झाल